हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सभी लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया। आज का जो हमारा वीडियो है उसका टॉपिक ये है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल होने के बाद फाइनल ज्वाइनिंग की प्रोसेस क्या होती है, उसके लिए हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स तैयार करने होंगे, पूरी प्रक्रिया क्या होगी, उस पर मैं बहुत ही डिटेल में बात करने वाला हूं और आपके सारे पॉइंट क्लियर करूंगा। अगर आप वीडियो में एंड तक बने रहे तो डेफिनेटली आपको सब कुछ समझ में आएगा और कोई दूसरा वीडियो भी नहीं देखना पड़ेगा कंप्लीट प्रोसेस के रिगार्डिंग, है ना। तो सबसे पहले डीवी और मेडिकल होने के बाद जब आपका पैनल आएगा, विद इन वन मंथ के अंदर जब भी पैनल आएगा ना, तो उसमें आपको पोस्ट, पोस्ट अलॉटमेंट के साथ कभी-कभी रोल नंबर दे देते हैं या पोस्ट अलॉटमेंट का पोस्ट का कोड भी दे देते हैं जो भी आपको अलॉट हुई है। तो उसके बाद आपको कुछ दिन में घर में ज्वाइनिंग लेटर भेजेंगे। एक कंडीशन क्या बनती है, मान लो कि आपको एक अक्टूबर को ज्वाइन करना है, पच्चीस सितंबर को आपके पास ज्वाइनिंग लेटर पहुंचा, तो पाँच छः दिन में आप डॉक्यूमेंट कैसे तैयार करोगे? तो घबराना नहीं है, अगर आपका टाइम पे तैयार नहीं भी हो जाए ना तो दस बारह पंद्रह दिन लेट चले जाना। आप लोग बहुत जल्दी घबराते हैं। मैंने क्या बोला, अगर आपको ज्वाइनिंग लेटर लेट मिला है, आपको भले उनने एक अक्टूबर को बुलाया, आप दस को चले जाना, पंद्रह को चले जाना, बीस को चले जाना, चलेगा, क्योंकि आपके डॉक्यूमेंट तैयार नहीं हुए हैं। बिना डॉक्यूमेंट तैयार करे थोड़ी आप ज्वाइनिंग लेने चले जाएंगे, तो घबराना नहीं है। अगर लेट पहुँचे और कुछ लोगों तो घबराना नहीं है अगर लेट पहुँचे तो, और कुछ लोगों का तो ज्वाइनिंग लेटर घर पे पहुँचता नहीं है, पोस्ट ऑफिस में पोस्टमैन की गलती की वजह से या फिर रेलवे भेजती नहीं है। जैसे मेरा ज्वाइनिंग लेटर घर पर नहीं भेजा था तो मैंने क्या किया, कोटा डिवीज़न में मैं डीआरएम ऑफिस गया, वहाँ पर मैंने अपना सबसे पहले ज्वाइनिंग लेटर लिया हैंड टू हैंड, वहीं पर लिया ज्वाइनिंग लेटर। उसके बाद फिर सारी प्रक्रिया करवाई। मैं कागज़ पहले से तैयार करवा के आ गया था, ज्वाइनिंग लेटर मैंने यहाँ पर लिया था। तो अगर घर पर ज्वाइनिंग लेटर नहीं आएगा तो जिस डिवीज़न में आपका सिलेक्शन हुआ है वहाँ पर जाकर भी आप ज्वाइनिंग लेटर ले सकते हैं। और अगर आपके डॉक्यूमेंट टाइम पर तैयार ना हो तो आप बाद में भी जाकर दस बारह दिन लेट ज्वाइन कर सकते हैं। कुछ लोग की पढ़ाई चल रही है तो दो तीन चार महीने डिले कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। रेलवे आपको बार बार लेटर भेजता है, ठीक है, उसके बाद ही वो फाइनल आपको मतलब आपको वो बाहर नहीं करेगा। अब चलिए हम बात करते हैं कि सारी प्रक्रिया क्या होगी। तो ज्वाइनिंग लेटर के साथ आपके पास अटेस्टेशन फॉर्म आएगा। अटेस्टेशन फॉर्म के आपको तीन सेट बनाने हैं, मतलब एक फॉर्म आएगा तो उसके तीन फोटोकॉपी करा लेना। अब मेन फॉर्म को आप भर लेना पूरा, अपना name, father name, mother name, permanent residence address, mobile number, आपका पूरा क्वालिफिकेशन, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन, ये सारा कुछ भर लेना। अब उसके साथ डॉक्यूमेंट क्या अटैच होंगे, पहला तो होगा चरित्र प्रमाण प्रमाण पत्र, कैरेक्टर सर्टिफिकेट। तो वो आपका लोकल पुलिस स्टेशन में जहाँ पर आप बिलोंग करते हैं वहाँ के लोकल पुलिस स्टेशन में आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं है, आपके खिलाफ कोई केस तो नहीं है, तो लोकल पुलिस स्टेशन में बन जाएगा। तीन चार दिन में बन जाता है। नॉर्मली पुलिस वाले सही हो तो दो तीन दिन में वो आपको बना के दे सकते हैं या हैंड टू हैंड भी दे सकते हैं, ठीक है। तो लोकल पुलिस स्टेशन में बनवाना है, एसपी ऑफिस नहीं जाना पड़ेगा। दूसरी चीज़, एक आएगा आपके पास फॉर्म जिसमें लिखा रहेगा लास्ट अटेंडेड कॉलेज, मतलब जहाँ पर आपने पढ़ाई करी है ना लास्ट में, जहाँ पर आपने ग्रेजुएशन किया है, वहाँ के प्रिंसिपल से, वहाँ के हेड से साइन करवा के लाने हैं कि मेरा रिकॉर्ड इस कॉलेज में मेरा रिकॉर्ड अच्छा था, मैं पढ़ाई में भी अच्छा था, मैंने कोई गलती नहीं करी थी। लास्ट अटेंडेड कॉलेज मतलब जहाँ पर आपने आपने ट्वेल्थ तक पढ़ाई की है तो ट्वेल्थ की स्कूल में जाना पड़ेगा, ग्रेजुएशन किया है तो ग्रेजुएशन में जाना पड़ेगा, इंजीनियरिंग करी है तो इंजीनियरिंग वाले कॉलेज में जाना पड़ेगा। दूसरी चीज़, दो जगह साइन होते हैं राजपत्रित अधिकारी गैजेटेड ऑफिसर के। तो राजपत्रित अधिकारी में कौन आता है? जो हायर स्कूल में जैसे नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ को पढ़ाने वाले टीचर है ना, स्कूल में भी लेक्चरर होते हैं, कॉलेज के लेक्चरर आते हैं, स्कूल के लेक्चरर आते हैं, और स्कूल में जो higher secondary tenth eleven twelfth वालों को पढ़ाते हैं, मिडिल और प्राइमरी वाले गैजेटेड में नहीं आते, है ना। डॉक्टर आते हैं, याद रखना, डॉक्टर आ गए सरकारी डॉक्टर, कॉलेज के लेक्चरर है ना, या फिर कोई दूसरे विभाग का राजपत्रित अधिकारी है, तो उससे आपको दो जगह साइन कराने हैं, ठीक है। दो जगह साइन कराने के बाद क्या होगा, एक लास्ट अटेंडेड कॉलेज के करा लिए, दो जगह राजपत्रित अधिकारी गैजेटेड ऑफिसर के करा लिए। इसके बाद आपको एक जगह एसडीएम के साइन कराने होंगे, एसडीएम के साइन और उसकी सील की मोहर लगवानी होगी, इतना काम कराना होगा। इतने डॉक्यूमेंट जब आपके तैयार हो गए, दो जगह राजपत्रित अधिकारी के साइन, एक जगह एसडीएम के साइन और एक लोकल पुलिस स्टेशन से चरित्र प्रमाण पत्र, इतना आपने बनवा लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन जितने भी डॉक्यूमेंट आपने लगाए हैं डीवी में, है ना, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, उनको आपको वेरीफाई कराना होता है, वेरी ऑनलाइन वेरीफाई कराना होता है। जैसे मैं मध्य प्रदेश का हूँ तो मैंने एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट से टेंथ की मार्कशीट और ट्वेल्थ की मार्कशीट वेरीफाई कराई थी। ऑनलाइन वेरीफाई हो जाती है, पोर्टल का तीन चार सौ रुपये चार्ज लगेगा, तीन सौ टेंथ का, तीन सौ ट्वेल्थ का, है ना। और दूसरा एग्जाम्पल ग्रेजुएशन की मैंने आरजीपीवी यूनिवर्सिटी राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय से इंजीनियरिंग किया है, तो वहाँ से मैंने कराई थी उसके पोर्टल से। तो अगर आप सीबीएसई बोर्ड के विद्यार्थी हैं, बिहार बोर्ड के विद्यार्थी हैं, झारखंड बोर्ड के हैं, यूपी बोर्ड के हैं, तो अपने अपने पता कर लीजिए कि ऑफलाइन वेरीफाई अगर हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो ऑनलाइन माध्यम से वेबसाइट के माध्यम से आपको वेरीफाई कराना है टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन। इतने डॉक्यूमेंट जब आपके तैयार हो गए तो आपको अपना किसी भी बैंक में, कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि सर एसबीआई बैंक में तो नहीं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या फिर किसी आ, किसी भी बैंक में, bank of India, Punjab bank, Baroda bank, HDFC bank, ICICI bank and many more, किसी भी बैंक में आप खाता खुलवाइए। उसके साथ आपको उस बैंक का आईएफएससी कोड है ना, आईएफएससी कोड पता होना चाहिए, क्योंकि वो सैलरी आने के टाइम पे लगता है। और इस आईएफएससी कोड, बैंक पासबुक, बैंक का खाता बहुत ज़रूरी है, है ना। पैन कार्ड ज़रूरी है, आधार कार्ड ज़रूरी है, और बैंक खाते के साथ आप चेक बुक भी बनवा लीजिए, है ना, क्योंकि उसमें क्या होगा कि आपको चेक बुक बनवा लेंगे, नॉर्मली मिल जाती है बीस पच्चीस चेक वाली आप बनवा लेना। जो भी आपको चेक मिले उसमें दो लाइन खींच के बीच में कैंसिल्ड लिखना है, ठीक है। I F S अगर चेक बुक नहीं है तब तब भी आपका I F S C code से काम चल जाएगा, लेकिन अगर चेक बुक भी बनवा लें तो बढ़िया है, ठीक है। नहीं तो I F S C code bank का खाता ज़रूरी है। आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, लगेंगी आपके सर्विस रिकॉर्ड में चढ़ेंगी। पूरे डॉक्यूमेंट सबकी तीन तीन चार चार, मतलब लगभग पाँच पाँच छः छः आठ आठ फ़ोटोकॉपी, इवन दस दस फ़ोटोकॉपी करा लीजिएगा हर मार्कशीट की, टेंथ की, ट्वेल्थ की, ग्रेजुएशन की, बैंक पासबुक की, आधार कार्ड की, पैन कार्ड की, जितने भी डॉक्यूमेंट हैं पच्चीस तीस फ़ोटो रख लीजिएगा, सारी फ़ोटो आपको यूज़ हो जाएंगी। बहुत सारी फ़ोटो लगती हैं, जो फ़ोटो बचेंगी उनको बाद में आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन फ़ोटो ज़्यादा रखना, ठीक है। इतने डॉक्यूमेंट आपको कराने हैं। और ऑनलाइन वेरीफाई कराने के लिए डरना नहीं है, मैंने अपना एमपी का बता दिया, सब स्टेट का, सीबीएसई बोर्ड का, बिहार बोर्ड का अलग अलग तरीके से होता है, तो आप पता कर लेना। मार्कशीट वेरीफाई होगी, लोकल पुलिस स्टेशन से आपके कागज़ बनेंगे, मतलब कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनेगा। मैंने इस वीडियो में सारा कुछ क्लियर करने की कोशिश करी है। अगर आपको वीडियो बढ़िया लगा है ना, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, जेन्युइन लगा, तो दूसरे लोगों तक शेयर करिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, और जितने भी आपके फ्रेंड हैं या फिर आपके कलीग हैं या फिर साथ वाले हैं जिन जिन्हों का group d का एग्जाम निकला है, उनको शेयर करिए ताकि उनके भी डाउट क्लियर हो और उनको कोई भी वीडियो ना देखना पड़े। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, बाय।